Good day to all. I am Dr. Mamta Choudhary, Department of Botany, JDB Government Girls College, Kota. आज का टॉपिक है Ergot Disease of Bajra या बाजरे का एर्गट रोग। यह बाजरे का प्रमुख रोग है और इंडिया के अलावा ये कई अफ्रीकन कंट्रीज़ जैसे कि घाना, जाम्बिया, नाइजीरिया आदि देशों में भी पाया जाता है। इंडिया में इस रोग का सबसे पहले उल्लेख 1945 में किया गया था और आजकल ये रोग बाजरे का प्रमुख रोग माना जाता है। सबसे पहले 1956 में महाराष्ट्र के दक्षिण सतारा क्षेत्र में एर्गट रोग महामारी के रूप में उत्पन्न हुआ था। इसके बाद यह रोग भारत के उन सभी क्षेत्रों में पाया गया जहां बाजरे की कृषि होती है। बाजरे की जो अधिक उपज देने वाली वैरायटीज़ हैं जैसे H B one, H B two, ये इस रोग के प्रति अत्यधिक ससेप्टिबल होती हैं और इस रोग के कारण इंडिया के स्टेट जैसे महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, राजस्थान, हरियाणा आदि में बाजरे की यील्ड में 70% तक हानि हो जाती है। बाजरे के जो लक्षण हैं वो फ्लावरिंग या पुष्पन के टाइम दिखाई देते हैं। सबसे पहले बाली की जो संक्रमित स्पाइकलेट्स हैं उनमें छोटी-छोटी बूंदों के रूप में गुलाबी या शहद जैसे रंग का एक लिक्विड निकलता है और यह चिपचिपे पदार्थ के रूप में फैल जाता है। यह अवस्था कहलाती है हनी ड्यू स्टेज। इसके बाद बाली में सामान्य दानों की जगह छोटे-छोटे बैंगनी भूरे रंग के स्ट्रक्चर्स बनते हैं जिन्हें स्क्लेरोशियम कहते हैं और इन्हें एर्गट कहते हैं। स्क्लेरोशियम बालियों पर रस निकलने के 10 से 15 दिनों बाद बनते हैं और ये ग्लूम्स के बीच में से निकलते हैं। बाली में संक्रमित स्पाइकिकाएँ थोड़ी सी या अनेक हो सकती हैं या समूह में भी पाई जा सकती हैं तथा अंडाशय या दानों को स्क्लेरोशियम के रूप में बदल दिया जाता है। सामान्यतः स्क्लेरोशिया की लंबाई 0.5 से 1 सेंटीमीटर लंबी तथा इसका व्यास 1 टू 2 मिलीमीटर होता है और नेचर में ये वुडी होते हैं।
बाजरे में एर्गट रोग उत्पन्न करने वाला पैथोजन है क्लेविसेप्स फ्यूजिफॉर्मिस। बाजरे का जो एर्गट रोग है यह सॉइल बॉन्ड में सीड बॉन्ड डिजीज़ है और पैथोजन जो है वो स्क्लेरोशिया के रूप में सर्वाइव करते हैं। ये स्क्लेरोशिया मिट्टी में या सीड के अंदर उपस्थित होकर रोग उत्पन्न करते हैं और सीड जर्मिनेशन पर ये प्लांट में भी वृद्धि करते हैं और कोनिडिया का निर्माण करते हैं। सेकेंडरी स्प्रेड जो है इस बीमार रोग का वो कोनिडिया के द्वारा होता है, जो कॉन्टैक्ट्स के थ्रू या इंसेक्ट्स के थ्रू या रेन के के द्वारा हो सकता है। इस रोग के लिए फेवरेबल कंडीशंस हैं टेम्परेचर का कम होना और नमी की उपस्थिति होना। क्लेविसेप्स फ्यूजिफॉर्मिस का सिस्टेमिक पोजीशन है kingdom Mycota, division Eumycota, sub division Ascomycotina, class Pyrenomycetes, order Clavicipitales, family Clavicipitaceae, genus Claviceps, species fusiformis. बाजरे का जो एर्गट रोग है वो क्लेविसेप्स के द्वारा होता है, जो कि एस्कोमाइकोटिना सब डिवीज़न का मेंबर है। क्लेविसेप्स जो फंगस है वो बाजरे में तीन स्टेजेस में पाई जाती है, हनीड्यू स्टेज, स्क्लेरोशियम स्टेज और एस्कोजीरस स्टेज। बाजरे में पुष्पन के समय जो एस्कोस्पोर्स होते हैं वो पेरिथेशियम से बाहर निकलेंगे और हवा के द्वारा फैलकर ये हेल्दी फ्लावर्स पर पहुंच जाएंगे। ये एस्कोस्पोर्स इन्फेक्शन थ्रेड बनाकर जर्मिनेशन करते हैं और वर्तिका में वृद्धि करते हुए अंडाशय तक पहुंच जाते हैं। इस इन्फेक्शन के कारण हनीड्यू अवस्था उत्पन्न होती है। अंत में ये जो फंगस है ये भ्रूण पर आक्रमण करती है तथा जिससे सीड अवस्था नहीं बन पाती।
क्लेविसेप्स का जो माइसीलियम होता है वो सेप्टेड व ब्रांच्ड फंगल हाइफी से मिलकर बना होता है। ये फंगल हाइफी अंडाशय के भीतर तेज़ी से वृद्धि करते हुए कभी-कभी सतह के ऊपर रेंगते हुए मिलते हैं। इस कवक जाल से अंडाशय की सतह पर बीजाणुयुक्त फंगल हाइफी उत्पन्न होंगे। ये फंगल हाइफी फूल कर कोनिडियोफोर्स का निर्माण करते हैं और इन कोनिडियोफोर्स से कोनिडियम का निर्माण होता है। ये अवस्था बाजरे के फ्लावर के ओवरी में पाई जाती है। प्रारंभिक अवस्थाओं में मैक्रोकोनिडिया का निर्माण होता है, जबकि बाद में माइक्रोकोनिडिया का निर्माण होता है। मैक्रोकोनिडियम जो है वो फ्यूजिफॉर्म शेप के हाईलाइन तथा फाल्केट शेप व यूनिसेलुलर होते हैं, जबकि माइक्रोकोनिडियम जो है वो गोलाकार, हाईलाइन, यूनिसेलुलर और इनका साइज है छोटा होता है। कोनिडियम 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर 16 आवर्स के बाद 1 से 3 जर्म ट्यूब निकालते हैं और जर्मिनेट करते हैं। ये जर्म ट्यूब सेप्टेशन के द्वारा सेकेंडरी कोनिडियम या माइक्रोकोनिडियम का निर्माण करती है। सेकेंडरी कोनिडियम से टर्शरी व क्वाटरनरी कोनिडियम भी बनते हैं। कोनिडिया की जो वाइबिलिटी है वो 13 मंथ्स तक हो सकती है। तो फर्स्ट स्टेज जो होती है बाजरे में फंजाई की वो होती है हनीड्यू स्टेज। सेकंड अवस्था होती है स्क्लेरोशियम स्टेज। जैसा कि हमने पढ़ा कि स्क्लेरोशियम जो है वो इलोंगेटेड, लंबे या गोल या हल्के भूरे रंग का कठोर भाग होता है। स्क्लेरोशियम 1 से 3 या 16 तक स्टाइप्स बना के अंकुरण करते हैं और इनके अग्रसिरे पर पेरिथीशियल स्ट्रोमा या कैपिटुलम का निर्माण होता है। इनकी सतह के ऊपर पेरिथीशियम प्रोजेक्शंस दिखाई देते हैं। कैपिटुलम की ट्रांसवर्स सेक्शन हम देखें तो उस, उसमें कई सारे एम्बेडेड पेरिथीशियम दिखाई देंगे। पेरिथीशियम की बाहर निकली हुई ग्रीवा एक 37 मिली माइक्रोन व्यास वाला ऑस्टियोल बनाती है। इसमें पैराफाइसिस उत्पन्न होते हैं। एस्कस अनेक लंबे बेलनाकार आधार की ओर टेपरिंग छोटे स्टॉक वाले हाईलाइन थिन सेल वॉल वाले होते हैं और इनके शीर्ष भाग पर एक मुख्य द्वार होता है। पेरिथेशियम में पैराफाइसिस स्पष्ट दिखाई नहीं देते। प्रत्येक एस्कस में आठ एस्कोस्पोर्स होंगे जो कि लंबे, फिलीफॉर्म, हाईलाइन व एसेप्टेट होते हैं। क्लेविसेप्स में यूनिन्यूक्लिएट एस्कोस्पोर जो है जर्मिनेट करेंगे, जिसके द्वारा प्राइमरी व सेकेंडरी कोनिडियम बनेगा। ज़्यादातर एस्कोस्पोर्स में न्यूक्लियस विभाजन के बिना प्राइमरी या सेकेंडरी कोनिडियम बनाते हैं। इस प्रकार क्लेविसेप्स तीन अवस्थाओं के द्वारा अपनी लाइफ साइकिल पूरी करता है, honeydew stage, sclerotium stage and ascogenous stage. अगर हम क्लेविसेप्स की डिजीज साइकिल की बात करें तो इस रोग को उत्पन्न करने में जो इन्फेक्टेड ईयर्स होते हैं उनसे जो बीज मिलते हैं उनकी सतह पर जो कॉनिडिया पाए जाएंगे वो इस बीमारी को फैलाने में सक्षम होते हैं, क्योंकि इन कॉनिडियम की जो वायबिलिटी होती है वो थर्टीन मंथ्स तक होती है। सामान्यतः जो प्राइमरी इन्फेक्शन होता है वो स्क्लेरोशियम के द्वारा होता है, क्योंकि स्क्लेरोशियम के साथ ही बीज बुवाई के समय मृदा में या मिट्टी में प्रवेश कर जाएंगे और ये स्क्लेरोशियम वर्षा के बाद 30 से 45 दिनों के बाद जर्मिनेट होने लगते हैं। और स्क्लेरोशियम का भी जर्मिनेशन जो है वो क्रॉप में फ्लावरिंग के साथ साथ होता है। और स्क्लेरोशियम से निर्मित जो एस्कोस्पोर्स हैं वो एयर के द्वारा नए फ्लावर्स को भी इन्फेक्ट करते हैं। इस प्रकार इस फंगस की डिजीज साइकिल आगे बढ़ती है। सामान्यतः इस रोग के लिए जो अनुकूल वातावरण है वो है मौसम का ठंडा व नमी युक्त होना, रिलेटिव ह्यूमिडिटी 85 से 95 परसेंट तक होना, Now disease management. इस रोग को नियंत्रण के लिए आवश्यक है कि स्वस्थ बीजों का यूज़ किया जाए। सेकंड, जो सीड्स हैं उनका बीजोपचार या सीड ट्रीटमेंट किया जाए। इसके लिए फंजीसाइड थायरम का यूज़ किया जाता है। वन के जी सीड में टू ग्राम थायरम का यूज़ किया जाता है। और इसके अलावा स्क्लेरोशिया को भी हटाने के लिए twenty to thirty percent salt solutions में अगर सीड्स को रखा जाए तो स्क्लेरोशिया जो है वो रिमूव हो जाते हैं। तीसरा उपचार ये है डिजीज़ कंट्रोल करने के लिए कि बाजरे की जो बुआई है वो जल्दी की जाए। फोर्थ, क्रॉप रोटेशन, यानी जो बाजरे की फसल है वो दो या तीन साल के गैप में उगाई जाए। इससे जो प्राइमरी इन्फेक्शन की जो संभावना है वो कम हो जाती है और सॉइल में भी अगर कॉनिडिया जीवित रहते हैं तो वो भी समाप्त हो जाते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट कंट्रोल ये किया जा सकता है कि बाजरे की जो क्रॉप है उसमें जितने भी इन्फेक्टेड या संक्रमित बालियाँ हैं उनको हटा दिया जाए, ताकि इन संक्रमित बालियों से या ईयर्स से जो हेल्दी ईयर्स हैं उन पे इन्फेक्शन ना फैल सके और यील्ड को प्राप्त किया जा सके। बाजरे के रोग को, एर्गट रोग को नियंत्रण करने के लिए कई सारे फंजीसाइड्स का स्प्रे किया जाता है और नॉर्मली ये स्प्रे जो है सप्ताह में दो से तीन बार किया जाता है और फ्लावरिंग के बाद किया जाता है। इसमें यूज़ होने वाले फंजीसाइड्स हैं ज़िरैम, जिनैब एंड कार्बेंडाजिम। बाजरे के एर्गट रोग को नियंत्रित करने के लिए प्रतिरोधी किस्मों का उपयोग करना भी अत्यधिक प्रभावी होता है। ये प्रतिरोधी किस्में हैं R H R one, J B V two, N M S twenty A, J two three four zero etcetera. ये सभी प्रतिरोधी किस्में बाजरे के एर्गट रोग के प्रति प्रतिरोधकता दर्शाती हैं। इसके अलावा फसल की कटाई के बाद खेत में जो भी रोगग्रस्त पौधे के अवशेष होते हैं उनको भी जला देना चाहिए ताकि जो सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन है वो समाप्त किया जा सके। So this is all about Ergot disease of bajra. Thank you.